NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे रफाल में जो फिर एक डिबेट खड़ी हो गई है, क्या कितना पैसा HAL को भारत सरकार ने दिया है। निर्मला सीतारामन जो डिफेंस मिनिस्टर है, उन्होंने कहा कि 1 लाख करोड़ का ऑर्डर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स को दिए हैं हमने। पर दूसरी खबर ये है जो अखबार में आया है कि 1000 करोड़ हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स 3 महीने के तनख्वाह तनख्वाह देने के लिए उधार ले रही है बैंकों से। रघु, आप इस बात पर काफ़ी बार हमारे पास आ चुके हो, इसकी चर्चा कई बार आपसे हो चुकी है। ये क्या खाई है दोनों के बीच में? एक तरफ कह रही है डिफेंस मिनिस्टर की 1 लाख करोड़ की ऑर्डर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के पास है, और एक तरफ हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स की जो मैनेजमेंट है वो वर्कर्स को तनख्वाह देने के लिए उनको उधार लेना पड़ा है। ये है क्या?
देखिए, पहली बात तो ये है कि रक्षा मंत्री ने इस बात से शुरू किया था कि विपक्ष ये कह रहा है कि हम हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स का समर्थन नहीं कर रहे। तो समर्थन को दिखाने के लिए वो कह रही थी कि देखिए हमने कितना समर्थन किया है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स को, हमने एक लाख करोड़ तक के ऑर्डर हमने दिए हैं। तो मेरी पहली तो आपत्ति इस बात पे है कि ऑर्डर देना समर्थन नहीं होता। समर्थन अगर आप सार्वजनिक क्षेत्र में कोई कंपनी है, सरकारी कंपनी है, उसका समर्थन आप कर रहे हो कि उसका अर्थ कुछ और बनता है। ये तो कमर्शियल ऑर्डर है। क्या रक्षा मंत्री ये कह रही है कि वो 36 रफाल लड़ाकू विमान खरीद के वो दसौल का समर्थन कर रही है? उसने तो ऑर्डर प्लेस किया है। तो वैसे अगर उसने HAL से ऑर्डर प्लेस किया तो इसको मैं पहले तो समर्थन नहीं मानता, ये तो एक ऑर्डर।
ये तो अगर समर्थन अगर माने तो डसॉल्ट को भी समर्थन कर रही है, मानना पड़ेगा।
पर बिल्कुल, तो फिर तो ये मानना पड़ेगा कि मैंने दसॉल्ट को समर्थन किया है या बोइंग को समर्थन किया है या जहाँ से भी आपने विदेशी विमान इत्यादि खरीदे हैं कि उनका समर्थन हो रहा है इसमें। तो ये तो रहा पहली बात। दूसरा है कि ये एक लाख करोड़ में से छब्बीस हज़ार करोड़ तक के ऑर्डर एक्चुअली साइन हुए हुए हैं सरकार की तरफ से, वायुसेना एटसेट्रा की तरफ से। बाकी जो तिहत्तर हज़ार करोड़ का है, इनमें सबसे ज़्यादातर जो ऑर्डर रक्षा मंत्री कह रही है वो औपचारिक रूप से ऑर्डर नहीं है।
अब रक्षा मंत्री कह तो रही हैं कि ये हैं ऑर्डर्स इन द पाइपलाइन, तो इन द पाइपलाइन कल भी हो सकता है, परसों भी हो सकता है, तीन साल के बाद भी हो सकता है, तो उसको ऑर्डर नहीं मान सकते।
तो आप ये भी कह सकते जो हमारी डैसॉल्ट के साथ जो समझौता की बात हो रही थी वो भी सब पाइपलाइन में थे, जो मोदी सरकार आने के बाद वो खारिज हो गई।
खारिज हो गए, पर अब जो है वो पाइपलाइन में तो नहीं रहे। आपने
नहीं, मैं कह रहा हूँ हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के ये तिहत्तर करोड़ का ऑर्डर, तिहत्तर हजार करोड़ का ऑर्डर, वो होलांड जो के सरकार के साथ जो बातचीत हो रही थी पहले, वो भी तो पाइपलाइन में थी, खारिज हो गया तो ये भी खारिज हो सकता कभी भी।
जी बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल वो भी पाइपलाइन में है, पर वो खारिज हो गया, तो ये भी खारिज हो सकता है, कल को कुछ भी हो सकता है इसमें, तो
और सरकार कितने महीने रहेगी वो भी नहीं मालूम,
वो भी नहीं पता। अच्छा, इसमें हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स जो आपने बात की थी शुरुआत में, तनख्वाह देने के लिए उनके पास पैसे नहीं है, तो बैंक में जाके उन्होंने हज़ार करोड़ का ऋण लिया है, लोन लिया है। ये हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के इतिहास में पहली बार आ, पहली बार हुआ है।
पहली बार हुआ है।
हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स प्रॉफिट में रही है हमेशा, पिछले साल रिकॉर्ड प्रॉफिट रहा है आ, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स का। उस हालात में कैश रिजर्व्स उनके इतने कम हो चुके हैं कि वो इस हालात में हो गया कि तनख्वाह देने के लिए पैसा नहीं है और बैंक के पास जा रहा है। इसमें आप ये सोचिए कि भारत सरकार ने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स को मजबूर किया है कि आप पब्लिक सेक्टर कंपनी हैं। अब इन्होंने इन पब्लिक सेक्टर कंपनीज को कॉरपोरेशन में बना दिया, they are not government undertakings. तो उन्होंने HAL को मजबूर किया है इक्विटी बाईबैक, यानी कि जो सरकार ने सो कॉल्ड इन्वेस्टमेंट किया है HAL में, उन शेयर्स को आप वापस खरीदो।
इसका मतलब है कि आपने प्रॉफिट का एक बड़ा हिस्सा आप सरकारी खजाने में शामिल किए।
तीन साल लगातार HAL को मजबूर करके पिछले साल 6,800 करोड़ रुपए HAL से वसूल किया है और पिछले तीन साल में ऐसे ही हर साल तकरीबन चार पाँच हज़ार करोड़ उन्होंने HAL से लिए हैं। This is apart from dividend जो HAL देता है भारत सरकार को, जो वो डिविडेंड पे टैक्स देता है वो भी दे रही है HAL। तो सब मिला जुला के HAL से आप एक तरफ पैसा ले रहे हो और HAL के जो ऑर्डर्स आपने ले लिए हैं, जहाज़ डिलीवर किया है, इंजन डिलीवर किया है, रिपेयर और मेंटेनेंस ओवरहॉल का काम उन्होंने एयरफोर्स के लिए किया है, उसकी पेमेंट अभी तक नहीं गई HAL के पास।
कितना पेमेंट बाकी है HAL?
इस साल में दिसंबर तक तकरीबन पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए एयरफोर्स ने देने हैं
मतलब भारत सरकार को देने हैं,
भारत सरकार को देने हैं। और अगर ये अगले तीन महीने तक गया एंड इस वित्तीय वर्ष के
आखिर तक गया तो।
आखिर तक तो वो अठारह हज़ार करोड़ के आसपास तक पहुंचेगा। तो आपने एक हाथ से छः हज़ार करोड़ ले लिए इक्विटी बाईबैक में, दूसरा पंद्रह हज़ार करोड़ जो आपने देने हैं वो नहीं दिए, और आप कह रहे हो कि पाइपलाइन में ऑर्डर हैं और हम देखिए कितना समर्थन कर रहे हैं हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स को, ये तो बिल्कुल विपरीत है।
दूसरी बात आपको पूछना चाहते हैं, आपने सरकार की तरफ से उनकी जो इस तरह के कहते हैं कि ओवर ड्यू अकाउंट्स है, उनको सर्विस करने की क्षमता आपने कम कर दिया क्योंकि उनसे आपने पैसे ले लिए, जो उनका प्रॉफिट था जो कि रिजर्व में था वो आप पैसे ले लिए, पर पंद्रह हजार करोड़ जो आपने नहीं दिया, देर जो हो रही है उसमें देने के लिए, ये इसको आप देखिए और एक तरह से कि आप पैसा बोइंग को एडवांस दे रहे हो, आपने डसॉल्ट को आपने एडवांस दिया, कितना एडवांस दिया रफाल, rafale को?
rafale का जो टोटल ऑर्डर साठ हज़ार करोड़ है, उसमें से बीस हज़ार करोड़ सरकार ने दिए हैं दसॉल्ट को एडवांस में,
एडवांस में, और उसके खिलाफ कोई बैंक गारंटी भी नहीं है, कोई लेटर ऑफ कंफर्ट सिर्फ एक है, सरकार की तरफ से भी कोई गारंटी नहीं है।
बैंक गारंटी भी नहीं है। बस जब आप अच्छी तरह जानते हो कि भारत के अंदर भारत सरकार ने शायद आज तक किसी भारतीय कंपनी को कोई एडवांस नहीं दिया होगा बिना बैंक गारंटी के,
ना, ये बात बिल्कुल सही है।
है ना?
और यहाँ पर सॉवरेन गारंटी अगर देते फ्रांस तो शायद बैंक गारंटी की बात नहीं आती।
और या देते तो भी शायद कुछ बात है। और यहाँ आपने ऑर्डर प्लेस किया दसॉल्ट में, दसॉल्ट ने आपको स्पष्ट कहा है कि भैया जब तक आप पैसा सामने नहीं रखेंगे तब तक हम काम शुरू नहीं करेंगे। आपने भाग भाग के दसॉल्ट को पैसे दिए हैं, बोइंग को पैसे दिए हैं एडवांस में। भारत के अंदर बैठा हुआ आपका नवरत्न कंपनी है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स, काम कर चुका है तुम्हारे लिए, पंद्रह डिलीवरी ले चुके हैं आप, पंद्रह हजार करोड़ आपने अभी तक नहीं दिए।
डिलीवरी ले चुके हैं आप।
ये बात छोड़िए कि एडवांस की बात, HAL अब भारत सरकार निर्मला सीतारामन उस दिन कह रही थी कि एलसीए तेजस के लिए 80 एयरक्राफ्ट हमने खरीदने हैं, इतने हज़ार करोड़ हमने देने हैं। वो अगर दिया होता एडवांस में तो तो बात ही अलग। यहाँ तो एडवांस की भी बात नहीं हो रही। जो काम आपने ले लिया, प्रोडक्ट्स आपने ले लिए, सर्विसेज आपने हासिल कर लिए, उसके भी पैसे आपने नहीं दिए। जब आप खुशी से दसॉल्ट को आपने बीस हज़ार करोड़ दे दिए एडवांस में।
तो रघु, रघु इन सब चीज़ों को देखते हुए क्या लगता है कि सरकार की नीयत पे बात नहीं करना चाहिए, पर पॉलिसीज को अगर देखें तो ये लग रहा है कि पब्लिक सेक्टर कंपनियों के साथ दुर्व्यवहार हो रहा है और विदेशी कंपनियों को आप गले लगा के उनके आप पॉकेट भर रहे हो, ये लग रहा है।
बिल्कुल। एंड अनफॉर्चुनेटली इसको क्या कहूँ, ये छुपा षड्यंत्र भी नहीं है, क्योंकि ये नीति में खुलेआम ये कहा गया है आपके नीतियों में भारत सरकार के, खास करके मौजूदा सरकार में, कि हमने निजी कंपनी को फेवर करना है रक्षा क्षेत्र में, और यहाँ तक कि निजी कंपनी को फेवर करके उनमें 75% तक इन्वेस्टमेंट, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के लिए आपने खुली छूट दी है।
खुलेआम है,
इसका मतलब फॉरेन कंपनी आके आपके देश में बैठ के आपकी निजी कंपनियों के साथ कोलैबोरेशन कर ले, आपके रक्षा के औजार बनाएंगे आपके लिए। तो जाहिर है कि इस माहौल में अगर ये आपकी नीति है तो एक बड़ी कंपनी HAL जैसे वो अगर रह गया तो ये पॉलिसी आपकी चलेगी नहीं, कामयाब नहीं होगा।
कामयाब नहीं।
तो इसका मतलब है कि HAL को किसी न किसी तरीके से आपको डाउन करना पड़ेगा, तभी ये फार्मूला सक्सेस हो पाएगा आपका।
और यही यही चीज़ हम देख रहे हैं।
और यही चीज़ हम देख रहे हैं।
रक्षा मंत्री चाहे जो कुछ भी कहे पार्लियामेंट में, हकीकत ये है, ये सामने आ रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
धन्यवाद रघु, हमारे साथ इन चीज़ों को साफ साफ खुलासा खुलासा करने के लिए। हम आपको rafale के बारे में और दूसरे डिफेंस डील्स और दूसरे विषयों पे बात करते रहेंगे। आज के लिए इतना ही। NewsClick में देखते रहिएगा NewsClick.